तो वेलकम स्टूडेंट्स, आज का हमारा प्रोग्राम है insert an element in an array. इसका मतलब एक array आपको दे रखा है, उस array में कहीं बीच में आपको एक नया एलिमेंट, नया नंबर insert करना है। तो देखते हैं कैसे होगा। हाँ, सपोज़ हमारे पास एक array है, नंबर्स ले लेते हैं कुछ random, five three eight forty one twenty. तो ये किस पोजीशन पे है? ज़ीरो, ये वन, ये टू, ये थ्री और ये फोर। तो सबसे पहला स्टेप हमें एक एलिमेंट insert करवाना है, तो उसके लिए एलिमेंट पूछना पड़ेगा कौन सा एलिमेंट। सपोज यूज़र ने एलिमेंट दिया हंड्रेड, एंटर पोजीशन, फिर हम पोजीशन पूछेंगे। ये हमारा सेकंड स्टेप होना चाहिए कि कहाँ पर insert कराना है, ठीक है। तो पोजीशन मान लीजिए यूज़र ने दी थ्री, कि थर्ड पोजीशन पे हमें हंड्रेड insert कराना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम साइज़ को इंक्रीज़ कराएंगे। इनिशियली हर प्रोग्राम में हम array हंड्रेड लेकर के चलते हैं, ठीक है। और जो array हमने लिया है उसका साइज़ मान लीजिए फाइव फिक्स कर रखा है, तो फाइव एलिमेंट स्टोर कर रखे हैं। अब हमें पहले साइज़ इंक्रीज़ करना पड़ेगा ना, एक जगह बनानी पड़ेगी ना, यहाँ एक नई जगह बनानी पड़ेगी, तो इसीलिए साइज़ प्लस प्लस किया है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा स्टेप नंबर थ्री। उसके बाद ये for loop बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ देखिए इस for loop के अंदर क्या हो रहा है। इस for loop में हम क्या करा रहे हैं, सारे एलिमेंट्स को राइट शिफ्ट कराएंगे, कहाँ से कहाँ तक, पोजीशन से लेकर के एंड तक। तो हम इस ट्वेंटी को इधर देखिए राइट हैंड साइड पे, यहाँ एक ब्लैंक स्पेस है, ट्वेंटी को इधर शिफ्ट करेंगे, फोर्टी वन को इधर शिफ्ट करेंगे। तो लूप चला करके दिखा रहा हूँ मैं, for I is equal to size minus one. Size की वैल्यू मान लीजिए इनिशियली फाइव है, अब हो गई सिक्स, तो यहाँ पे साइज़ की वैल्यू सिक्स हो गई, साइज माइनस वन की वजह से I is equal to five रहेगी। तो इनिशियली आई की वैल्यू क्या हो गई, फाइव। तो जब आई की वैल्यू फाइव हो गई, I greater than equal to position, position थी हमारी three, five greater than equal to three, condition हमारी ट्रू है। ट्रू का मतलब जो फॉर के अंदर ये स्टेटमेंट लिखा हुआ है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये वाला स्टेटमेंट मैंने एरो लगा के दिखा दिया है। इस स्टेटमेंट की वजह से ही एलिमेंट्स शिफ्ट होंगे। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, array आई, तो array आई का मतलब array five is equal to array four, ये हो गया आपका स्टेटमेंट। यानी array फोर के अंदर जो वैल्यू है वो array फाइव में असाइन हो जाएगी, स्टोर हो जाएगी। तो इससे क्या होगा, ट्वेंटी यहाँ से यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो ट्वेंटी यहाँ नहीं है, अब ट्वेंटी यहाँ पर है। आई माइनस माइनस होगा, आई की वैल्यू अब हो गई फोर, तो आई की वैल्यू जब फोर हो जाएगी तो कंडीशन चेक करेंगे, four greater than equal to three अभी भी ट्रू है। तो अब क्या होगा, array फोर के अंदर array थ्री स्टोर होगा। अब array थ्री में क्या है, फोर्टी वन, तो फोर्टी वन यहाँ से हट जाएगा, ट्वेंटी की जगह क्या आ जाएगा, फोर्टी वन। क्लियर है। उसके बाद आई माइनस माइनस फिर से होगा, आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, थ्री, तो three greater than equal to three, condition true है। तो इससे क्या होगा, array three is equal to array I minus one, मैं यहाँ नीचे लिख देता हूँ array three is equal to array I minus one का मतलब array टू। अब ये जो array टू है ये यहाँ पे आ जाएगा थ्री की जगह। क्लियर। तो एट कहाँ पर आ गया, यहाँ पर आ गया। अब जब आई की वैल्यू टू हो जाएगी माइनस माइनस की वजह से, तो ये लूप रुक जाएगा। क्लियर। अब ये लूप रुक गया, लूप रुकने के बाद क्या स्थिति है ये मैं आपको बता रहा हूँ। तो लूप के बाद आपके array के एलिमेंट्स हैं फाइव, थ्री, यहाँ एट रहेगा, एट फोर्टी वन की जगह आ चुका है एट, इधर ट्वेंटी की जगह आ चुका है फोर्टी वन और इधर हो गया ट्वेंटी। तो ये ज़ीरो पोजीशन, ये वन पोजीशन, ये टू, ये थ्री, ये फोर और ये फाइव। कितने एलिमेंट्स हो गए, six elements. Size plus plus किया था ना, तो एक एलिमेंट इंक्रीज किया था। अब देखिए लास्ट लाइन, ये वाली लाइन लेफ्ट हैंड साइड पर, array position minus one is equal to item. Position क्या थी, three, three minus one two, तो array टू में आइटम स्टोर करना है। array टू है आपका ये वाला, इसके अंदर आइटम था हमारा हंड्रेड, यहाँ देखिए, तो हंड्रेड आपका यहाँ स्टोर हो जाएगा। तो इस एट की जगह क्या आ जाएगा, हंड्रेड। ठीक है, तो ऐसे एक एलिमेंट किसी array में आप insert कर सकते हैं। I hope ये क्लियर हो गया होगा। तो जब आप इसको डिस्प्ले कराएंगे तो डिस्प्ले कराने पे आपके नंबर्स आएंगे five, three, hundred, eight, forty one और ट्वेंटी। अब मैं इसको जल्दी से रन करके दिखा देता हूँ। हाँ, मैंने पहले से इस प्रोग्राम को टाइप करके रखा हुआ है। Void main int array hundred, int i, position, item, size, कुछ वेरिएबल्स ले लिए, यूज़र से पूछा एंटर साइज, फिर printf enter elements, user से एलिमेंट्स इनपुट कराएंगे। तो यहाँ तक तो एलिमेंट्स इनपुट हो गए, क्लियर। उसके बाद इंसर्शन से पहले एलिमेंट्स को मैंने यहाँ पे डिस्प्ले करा दिया है।
For loop लगाया for i equal to zero i less than size और array को प्रिंट करा दिया ताकि हम मैच कर सकें इजीली। अब यहाँ नीचे इस लाइन में हमने आइटम एलिमेंट इस लाइन में इनपुट कराया है जो आइटम आपको insert कराना है, ठीक है। और यहाँ हमने पोजीशन इनपुट कराई है, फिर साइज प्लस प्लस कर दिया है। For loop यहाँ पे लगाया, वही सेम जो अभी अभी डिस्कस किया था, for i is equal to size minus one, i greater than equal to position, i minus minus. उसके अंदर एक ही स्टेटमेंट है, इसीलिए करली ब्रेसेस की ज़रूरत नहीं है। Array i is equal to array i minus one. इससे क्या होता है, इससे राइट हैंड साइड पे एलिमेंट्स आपके शिफ्ट हो जाते हैं। फिर पोजीशन हमें मिल गई, जगह हमें मिल गई, उसके बाद array position minus one is equal to item ऐसे insert हो गया। फिर आप इसको डिस्प्ले करा दीजिए for loop लगाकर। मैं इसको सेव कर देता हूँ। सेव करने के बाद इसको रन कराते हैं। तो यहाँ देखिए रन हो चुका है। एंटर साइज, सपोज हम साइज ले लेते हैं फाइव, तो फाइव एलिमेंट्स मैं इनपुट करने जा रहा हूँ। इधर देखिए eleven, twenty two, thirty three, forty four, fifty five, पांच एलिमेंट insert कर दिए मैंने। ओके, ये रहे आपके array के एलिमेंट्स बिफोर इंसर्शन, ठीक है, डिस्प्ले कर दिया। Enter element to be inserted, मान लीजिए मुझे हंड्रेड insert करना है कहीं बीच में, उसके बाद enter position at which the element is to be inserted. Suppose element हम ले लेते हैं पोजीशन थ्री, तो थर्ड पोजीशन पे हंड्रेड insert करना है। तो यहाँ देखिए array आफ्टर इंसर्शन हो गया ना, इलेवन ट्वेंटी टू और थर्ड पोजीशन पे हंड्रेड आपका आ चुका है। तो ये बाकी के जो तीन एलिमेंट्स हैं वो राइट हैंड साइड पे शिफ्ट हो गए। तो I hope ये आपको समझ में आ गया होगा।
In case if you found.
तो आज।